सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ओपी राजभर को अब जल्द से जल्द योगी कैबिनेट का हिस्सा बनाया जाएगा। योगी सरकार में जिस तरह से उनके शामिल होने की अटकलें लंबे वक्त से चल रही थीं और अब आखिरकार वो वक्त नजदीक आ ही चुका है। गृह मंत्री अमित शाह से उनकी एक बार फिर से मुलाकात हुई है और ऐसे में अब जल्द से जल्द ओपी राजभर को एक अहम मंत्रालय मिल सकता है। आखिरकार उन्हें कौन सा मंत्रालय मिलेगा ये तो वक्त के साथ साथ पता चलेगा, लेकिन इसी बीच यहाँ पर देखा जाए तो ओपी राजभर को तमाम अहम जिम्मेदारियां और भी मिल चुकी हैं इंडिया गठबंधन को चुनौती देने के लिए। नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। 2024 में लोकसभा चुनाव होने जा रहे हैं। तकरीबन चार महीने का वक्त बाकी रह गया है इन लोकसभा चुनाव में और इन लोकसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए ओपी राजभर के लिए भी अहम रणनीतियां बनाई जा रही हैं एनडीए खेमे में। बीजेपी आलाकमान आखिरकार किस तरह से सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी को कैसे अहम जिम्मेदारियां सौंपते हुए नजर आ रहे हैं, ये आपको बताते हैं। दरअसल फिलहाल जिस तरीके से ओपी राजभर को लेकर दावे किए जा रहे हैं कि योगी सरकार के मंत्रिमंडल में वह शामिल होंगे, दिल्ली में गृह मंत्री अमित शाह से उनकी मुलाकात हुई और ऐसे में दावा किया है कि 14 तारीख के बाद किसी भी दिन वो उत्तर प्रदेश में मंत्रिमंडल में शामिल हो सकते हैं। ऐसे में देखा गया है कि दिल्ली में तकरीबन 40 मिनट की मुलाकात हुई है अमित शाह के साथ उनकी और अब ओपी राजभर जल्द से जल्द कोई अहम मंत्रालय संभालते हुए नजर आएंगे। जानकारी दे दें कि कहीं ना कहीं उन्हें पिछड़ा समाज कल्याण विभाग सौंपा जा सकता है, लेकिन वक्त के साथ साथ पता चलेगा कि आखिरकार उन्हें क्या कुछ यहाँ पर विभाग सौंपा जाएगा। दूसरी ही तरफ ओपी राजभर का दावा है कि उत्तर प्रदेश में पश्चिम से पूर्व तक किसी भी सीट पर लड़ने को वह तैयार हैं। उत्तर प्रदेश में 80 में से तीन सीटों पर लड़ने की मांग की है। एनडीए के सामने उन्होंने अपनी बात रखी है और बिहार में दो सीटें लड़ने के बाद उन्होंने बिहार में दो सीटों पर लड़ने के लिए उन्होंने अपनी मांग रखी है। अब देखना यही होगा कि ओपी राजभर आखिरकार किस तरह से इन सीटों पर चुनाव लड़ते हुए नजर आएंगे। यूपी में तीन तो बिहार में दो सीटों पर वह चुनाव लड़ना चाहते हैं। क्या वाकई में बीजेपी आलाकमान एनडीए यहां पर इस मांग को पूरा करेगा, ये देखना काफी ज्यादा अहम हो चुका है। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही। तब तक के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।